हेलो एवरीवन, आज के इस विडियो में हम बनाएंगे baby diaper. ये नैपी मैंने इस तरह से बनाया है कि आपका बिस्तर भी गीला नहीं होगा और ये वाटरप्रूफ है। इसको हम धो भी सकते हैं और दोबारा बार बार यूज भी कर सकते हैं। नैपी बनाना शुरू करते हैं। नैपी बनाने के लिए कपड़ा मैंने लिया है, यहाँ पर कॉटन का कपड़ा लेंगे, एकदम सॉफ्ट कपड़ा होना चाहिए कॉटन का। तो ये कपड़ा लिया है और ये कपड़ा है हमारा, जैसे चार पीस हैं कपड़े के, तो चार पीस लिए हैं कपड़े के। तो कितना मेजरमेंट लेना है, तो जैसे यहाँ से मैंने लिया है बारह इंच और यहाँ से लिया है आठ इंच। इस कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है, ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये फोल्ड हो गया, कपड़े को मैं ऐसे रख लूँगी। ये फोल्डेड साइड है, ये ओपन साइड है। अब यहाँ से लेंगे दो इंच, दो इंच पे ऐसे निशान लगाना है। दो इंच निशान लगने के बाद यहाँ से हमें सीधा इस तरह पाँच इंच लेना है यहाँ से। तो यहाँ से सीधी लाइन पाँच इंच की ऐसे लगा लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ से चार इंच लेना है, ये चार इंच पे ऐसे निशान लगा देंगे। ये पॉइंट है और ये पॉइंट दोनों को इस तरह मिला देना है। तो इस तरह हम रखेंगे, जैसे साढ़े तीन आया है तो इसका हमें मिडल पॉइंट लेना है। यहाँ पर मिडल पॉइंट आ गया और यहाँ से आधा इंच हमें ऊपर को लेना है। ऐसे इसको हमें थोड़ा सा ऐसे राउंड देना है, यहाँ पर इस तरह से, यहाँ पर भी ऐसे दे देंगे, इस तरह शेप आ जाएगी। तो ये मार्किंग हो गई है। अब cutting कर देंगे। तो यहाँ से हमें इस तरह ही जैसे मार्किंग की है उसी तरह हमें cutting कर देनी है। ये हमारा इस तरह आया है। तो यहाँ से भी हमें थोड़ी राउंड में शेप देनी है ऐसे। तो यहाँ से जैसे आधा इंच आएगा, आधा इंच से यहाँ से ऐसे राउंड में शेप देंगे और इसको भी हमें राउंड में ही कट कर लेना है। अब इसको हम खोलेंगे तो इस शेप में हमारा ये बन गया है। तो ये हमारे चार पीस हैं, तो दो पीस हम इस तरह से रख लेंगे और दो पीस हमारे ये आ जाएंगे। अब दो पीस ऐसे रखेंगे, इसे हमें वाटरप्रूफ बनाना है। तो वाटरप्रूफ बनाने के लिए जैसे ये मैंने प्लास्टिक की थैली ली है, जैसे घर में हमारे होती है आम जो सॉफ्ट वाली होती है वही हमें लेनी है। अगर आप मार्केट से लेना चाहते हैं तो वाटरप्रूफ प्लास्टिक आती है मार्केट में भी, वो भी आप ले सकते हैं। तो मैंने ये घर में ही हमारे पास कई पॉलीथीन होते हैं ऐसे अच्छे अच्छे क्वालिटी में आते हैं, वही लिया हुआ है। इसको हमें इसके ऊपर रख लेना है और इसके बराबर ही कट कर लेना है। इस तरह रखा है, इसी के बराबर हम cutting कर लेंगे इसकी।
पूरा इसी तरह कट कर लेना है। तो ये प्लास्टिक का पीस मैंने कट कर लिया है। अब इस पीस के अंदर हमें इसे लगाना है। तो जैसे ये दो पीस हैं, इसके अंदर हमें इस तरह यहाँ पे सेट करना है, इसे इस तरह सेट कर लेंगे। और ये पीस हमें इसी तरह रखना है। ये सीधी साइड है साइड है, ये उल्टी साइड है, इसकी भी इसी तरह हमें ऐसे रख लेना है बराबर करके। तो ये अंदर मैंने बराबर करके ऐसे रख दिया है। दोनों, तीनों पीस हमारे सेट हो गए हैं। अब इनको सिल देना है यहाँ से पूरा साइड से सिलाई लगा के। ये सिलाई मैंने लगा दी है चारों ओर से। तो ये हमारा एक पीस बन गया है। ये बैक का पीस बना है। अब हम फ्रंट का पीस बनाएंगे। तो फ्रंट के पीस के लिए ये भी दो पीस कट किए हैं। इन पीसेस को भी हमें इस तरह सेपरेट कर लेना है। इसके बाद हमें एक और कपड़ा लेना है, जैसे कॉटन का कपड़ा ले लेंगे। तो जैसे कोई आपके पास पुरानी बेडशीट है या कोई रुमाल है या आपके पास कोई टावल है तो उसका कपड़ा भी हम ले सकते हैं, क्योंकि ये हमें यहाँ पर लगाना है। जो बेबी जब सूसू वगैरह करेगा वो इसमें सोक होगा। तो ये कपड़ा मैंने लिया है, ये डबल में है। इस कपड़े को हमें इस तरह फोल्ड करना है, ऐसे फोल्ड किया और एक और फोल्ड करना है। तो कपड़ा हमें कितना लेना है, जैसे यहाँ से मैंने तीन इंच आना चाहिए और यहाँ से नाइन इंच लिया है। तो इसको हमें ऐसे रखना है और इस तरह देख लेना है, बराबर हमारा ऐसे आए। यहाँ सिलाई के लिए आधा आधा इंच बच जाएगा और ये ऐसे रहेगा इस तरह से। अब यहाँ से इसे सिल देना है इसके साथ। यहाँ पर मैंने सिलाई लगा के इसे अटैच कर दिया है, इसके साथ ये अटैच हो गया है। अब ये दूसरा कपड़ा है, इसे हमें इस तरह रखना है उल्टा ही, और इस कपड़े को हमें इसके ऊपर ऐसे रखना है और यहाँ से लेके जैसे शेप है उसी तरह हमें सिलाई लगा देनी है। ये पीस भी सिलाई लगा के मैंने रेडी कर दिया है, पूरी यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लग गई है। तो इस तरह से ये सेंटर का बन गया है। दोनों पीस हमारे रेडी हो गए हैं। तो हमें इन दोनों को जोड़ना है अब। तो जैसे ये हमारा जहाँ पर प्लास्टिक हमने डाली है, ये पीस ऐसे रखेंगे और ये पीस है हमें इस तरह रख लेना है इसके ऊपर बराबर करके। दोनों पीस सेट करके रख दिए हैं। अब सिलाई लगानी है तो यहाँ जो पहले सिलाई लगी हुई है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। इसी तरह राउंड में यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने ये सिलाई लगा दी है। अब यहाँ से हमारा ये राउंड में है तो यहाँ से जैसे इस तरह से हमें नोचेस लगाने हैं, सिलाई नहीं काटनी, नोचेस लगानी है। इसको हमें सीधा करना है तो हमारा परफेक्टली सीधा हो जाएगा। ये भी हमें इसी तरह राउंड में लगा लेने हैं और ये भी हमारा राउंड में है, यहाँ पर भी नोचेस लगा लेंगे। सिलाई नहीं कटनी चाहिए हमारी, नहीं तो डबल काम पड़ जाएगा आपको।
इस तरह ये सारा कट कर लेना है। इसके बाद हमें नेपी को सीधा करना है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई नहीं लगाई, इसे हमें ऐसे सीधा कर लेना है। इस तरह से ये पार्ट हमारा ऐसे आ जाएगा और ये कॉर्नर है, यहाँ से हमें अच्छे से ये निकाल लेने हैं। डायपर को मैंने सीधा कर दिया है, सारी सिलाइयाँ हम इस तरह से निकाल लेंगे, इस तरह बराबर करके रख लिया है। अब यहाँ पर एक पट्टी लगेगी, तो ये मैंने पट्टी ली है, ये डबल में है, तो ये कितनी लेंगे हम, तो ये मैंने ली है थर्टीन इंच, तो डबल में है, सिंगल करके हमारी ट्वेंटी सिक्स हो जाएगी। तो इस स्ट्रिप्स को हमें यहाँ पर लगाना है, तो इसका हमें पहले सेंटर ले लेना है। तो यहाँ पर ये इसका सेंटर हो गया और इसका भी हमें इस तरह सेंटर ले लेना है। तो दोनों साइड में ले लेंगे ऐसे। अब ये स्ट्रिप्स है, इसे हमें यहाँ पर लगाना है, तो इसे हमें इस तरह रखना है, ऐसे मैंने रखी है और इसको इस तरह नीचे को कर लेंगे। ये हमारी स्ट्रिप्स का सेंटर है और ये हमारा इसका है, और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई लगा दी है। तो ये स्ट्रिप्स हमें चौड़े में कितनी दो इंच लेनी है, इस तरह चौड़े में दो इंच लेंगे। तो यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अब इस स्ट्रिप्स को हमें इस तरह से निकाल लेना है और यहाँ से हमें फोल्ड करना है और फिर से फोल्ड करना है और यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। और ये भी हमें इसी तरह फोल्ड करना है, यहाँ से पकड़ते हुए पूरा यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। पट्टी मैंने यहाँ पर सिलाई करके इस तरह से लग गई है, तो दोनों साइड से हमारी ये इस तरह से दिखेगी। तो ये कंप्लीट हो गई है। अब इसे हमें इस तरह से रखना है, तो यहाँ पर इसे बांधना है, तो वो हमारी जो पट्टियाँ आएंगी यहाँ पे लूप बनेंगी, उसके लिए भी हमें ये कपड़ा चाहिए। तो ये भी मैंने लिया है, दो इंच चौड़े में है और यहाँ से लेंगे छः इंच। इस कपड़े को इस तरह फोल्ड करना है, यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है, फिर से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ये पट्टी भी बन के रेडी हो गई है। इस तरह से ये पट्टी बन गई है। इसके बाद हमें ये यहाँ पर लगानी है, तो यहाँ पर मैं लूँगी टू एंड हाफ इंच, यहाँ पे हमें अढ़ाई इंच लेनी है, दो स्ट्रिप्स कट कर लेनी है। ये पार्ट है यहाँ पर लगेगी, तो यहाँ पर हम इसका यहाँ पर एक निशान लगा लेंगे इतना, और यहाँ पर भी दोनों हमारा साइड से बराबर आना चाहिए, इधर से भी ऐसे निशान लग गया। अब ये लूप है, इसको हमें थोड़ा सा ऐसे फोल्ड करना है, यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से भी फोल्ड करना है और यहाँ पर हमें दो तीन सिलाइयाँ लगा देनी है यहाँ पर भी, जिससे पक्का हो जाएगा। और ये भी इसी तरह लगा देंगे। ये दोनों मैंने यहाँ पर लगा दी हैं। यहाँ पर हमें मजबूती के लिए दो दो तीन तीन सिलाइयाँ लगा लेनी है। तो इस तरह से हमारे ये लूप लग गए हैं। अब इसको हमें इस तरह से रखना है और यहाँ पर जैसे बेबी को रखेंगे और ये बेबी के ऊपर टांगों के बीच में सेंटर में आएगा और यहाँ से इस तरह से हमें इसमें डालना है और ये इसमें डालना है और यहाँ पर हमें ऐसे नोट लगा देनी है। इस तरह से हम इसे पहना देंगे बेबी को। तो यहाँ पर जैसे इस तरह से ये पट्टी हमारी दिख रही है, यहाँ पर दो लटकन भी लगा सकते हैं। दो इंच की है, यहाँ से भी दो इंच की है। इसको हमें इस तरह से ऐसे रख लेना है और ये हमारी ये स्ट्रिप्स है, इसको ऐसे रखेंगे, इस तरह फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा देंगे, दो सिलाइयाँ लगा देंगे। ये सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद ये एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसे हमें कट कर लेना है। इस तरह कट हो जाएगा और इसको हमें ऐसे खोल लेना है। तो ये हमारा इस तरह से दिखेगा। दूसरी साइड में भी हमें लगा लेना है ये। ये दोनों साइड में हमारे लग गए हैं। अब इसको हमें इस तरह से रखना है और जैसे पहले मैंने बताया उसी तरह हम इसे ऐसे बांध के बेबी को पहना देंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो नेपी बना है हमारा, जैसे न्यू बोर्न बेबी के लिए है, एक से छः सात महीने के लिए आराम से आ जाएगा। अगर आपको बड़ा बनाना है तो इसको आप बड़े में काटें। जैसे मैंने यहाँ से बारह इंच लिया था, आप चौदह इंच ले सकते हैं बच्चे के हिसाब से। तो ये हमारा एकदम छोटा साइज़ है। ये डायपर है तो इसको मैंने वाटरप्रूफ बनाया है, तो इसको हम धो भी सकते हैं वॉश। जैसे मार्केट में भी हमें बहुत सारे नेपी मिलते हैं, तो कई बच्चों को जैसे एलर्जी हो जाती है उनसे, तो आप घर पे ही आप बना सकते हैं इस तरह से, तो बच्चे को एलर्जी भी नहीं होगी और एकदम कंफर्टेबल बच्चा भी रहेगा। आप भी इस तरह का नेपी बनाइए अपने बच्चे के लिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपका नेपी कैसा बना। वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो में।